Namaskar dosto, जैसे ही हम सुबह सुबह उठते हैं और ज़मीन पर पैर रखते हैं तो हमें एड़ियों में बहुत तेज़ दर्द होता है और हम जब कुछ दूर तक चल लेते हैं तो हमें दर्द में कुछ आराम मिलता है। दोस्तों, यह एक हील स्पर की प्रॉब्लम है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको heel pain, हील स्पर के काजेज, सिम्टम और सबसे लास्ट में इसकी बेस्ट homeopathic medicine भी बताऊंगा। दोस्तों, आप सबसे यह गुजारिश है कि वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन भी दबाइएगा। मैं इसी तरह से homeopathic medicine related, disease related आप लोगों के लिए वीडियो लाता रहता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं इसके काजेज की तरफ। कौन-कौन से कारण होते हैं हील स्पर के, heel pain के। अगर आप लंबे समय तक खड़े रहने का काम करते हैं तो आपको हील स्पर की समस्या हो सकती है। वजन ज़्यादा होने के कारण heel pain, हील स्पर की समस्या हो सकती है। ऊंचे एड़ी वाले जूते या सैंडल पहनने से आपको हील स्पर की समस्या हो सकती है। दोस्तों, ये थे इसके इम्पोर्टेंट कारण। अब चलते हैं इसके साइन एंड सिम्टम, मतलब लक्षण की तरफ। कौन-कौन से लक्षण होते हैं हील स्पर के। पैरों के तलवों में दर्द के साथ अकड़न होती है। सोकर उठने के बाद जैसे ही हम ज़मीन पर पैर रखते हैं तो हमें एड़ियों में बहुत तेज़ दर्द होता है। ज़्यादा देर तक खड़े रहने के कारण पैर के तलवों में हमें दर्द होता है। पैर के तलवों में हल्की स्वेलिंग एंड रेडनेस होती है। दोस्तों, ये थे इसके लक्षण। अब चलते हैं इसकी बेस्ट homeopathic medicine की तरफ। तो दोस्तों, सबसे पहली मेडिसिन है Rux Tox 200। Rux Tox 200 की पिक्चर आपको साइड में दिख ही रही है। अगर आप जैसे ही सुबह जगते हैं और ज़मीन पर पैर रखते हैं तो आपको एड़ियों में बहुत तेज़ दर्द होता है। जो आप कुछ दूर तक चल लेते हैं तो आपके एड़ियों का दर्द थोड़ा कम हो जाता है। दोस्तों, यह दर्द को कम करती है, जिससे धीरे-धीरे एड़ियों का दर्द ठीक हो जाता है। तो Rux Tox 200 दो बूंद सुबह एक बार लेना है, दो बूंद शाम को एक बार लेना है। दोस्तों, नंबर दूसरी मेडिसिन है Ruta 200। Ruta 200 की पिक्चर आपको साइड में दिख ही रही है। अगर आप बैठे हुए रहते हैं और जैसे ही उठकर थोड़े चलते हैं तो आपको एड़ियों में बहुत तेज़ दर्द होता है। दोस्तों, यह दर्द को कम करती है।
हील स्पर की प्रॉब्लम को ठीक करती है। तो दोस्तों, Ruta 200 दो बूंद सुबह एक बार लेना है, दो बूंद शाम को एक बार लेना है। दोस्तों, नंबर तीसरी मेडिसिन है Calcarea fluor six X. Calcarea fluor six X की पिक्चर आपको साइड में दिख ही रही है। दोस्तों, यह आपके एड़ियों में जो हील स्पर की प्रॉब्लम हुई है, यानी जो आपके एड़ियों की हड्डी बढ़ी हुई है, उसे यह ठीक करती है। हील स्पर की प्रॉब्लम को ठीक करती है, जिसके कारण आपके एड़ियों का दर्द पूरी तरह से ठीक हो जाता है। तो Calcarea flour six x चार गोली सुबह एक बार लेना है, चार गोली दोपहर में एक बार लेना है, चार गोली शाम को एक बार लेना है। दोस्तों, तीनों मेडिसिन में 10 से 15 मिनट का अंतर ज़रूर दीजिएगा। दोस्तों, ये मेडिसिन 10 से 15 दिन तक लेंगे तो आपके एड़ियों के दर्द में बहुत आराम मिलेगा। दोस्तों, यह मेडिसिन एक से डेढ़ महीने तक लेंगे तो आपकी एड़ियों का दर्द पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। दोस्तों, सभी दवा homeopathic शॉप पर या ऑनलाइन आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन भी दबाइएगा। मैं इसी तरह से homeopathic medicine related, disease related आप लोगों के लिए वीडियो लाता रहता हूँ।